दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट और म्युनिसिपल डिपार्टमेंट की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर सिविल पोस्ट के लिए वैकेंसी रहेगी। आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है, फ्रेशर्स एलिजिबल रहेंगे और आपको सैलरी भी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। तो कैसे यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे यहाँ पर क्या मांगा गया है, कौन-कौन से लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी जानकारी हम आगे के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका असम पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से 1 दिसंबर को जारी किया गया है और ये रहा आपका एडवर्टीजमेंट नंबर। इनकी तरफ से तीन अलग-अलग नोटिस जारी किए गए हैं। देख सकते हैं नेम ऑफ पोस्ट यहाँ पर आपकी जूनियर इंजीनियर सिविल की रहेगी म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन में, जो अंडर में आता है department of housing and urban affairs के। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए यहाँ पर तीन पोस्टों के लिए वैकेंसी है और ग्रेड पे आपका यहाँ पर सत्तासी सौ रुपये रहने वाला है। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट में। यहाँ पर आप लोगों के लिए 63 पोस्टों के लिए वैकेंसी है और ग्रेड पे आपका यहाँ पर बारह हज़ार सात सौ रुपये रहने वाला है। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में। यहाँ पर आपकी टोटल चार पोस्टों के लिए वैकेंसी है और ग्रेड पे आपका यहाँ पर बारह हज़ार सात सौ रुपये रहने वाला है। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन में। ये आपका आता है department of housing and urban affairs के अंतर्गत। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए यहाँ पर टोटल तीन पोस्टों के लिए वैकेंसी है। और बात कर लेते हैं आपके पे स्केल के बारे में, तो यहाँ पर पे बैंड टू के अनुसार ग्रेड पे आपका सत्तासी सौ रुपये रहने वाला है। और नोट में करके यहाँ पर आपको दिया है pay scale plus grade pay plus other allowance as admissible to the Assam state government employee from time to time. यानी यहाँ पर आपको सैलरी के अनुसार असम स्टेट गवर्नमेंट के अनुसार और भी जो अलाउंस हैं वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो यहाँ पर आपको दो पॉइंट दिए गए हैं। सबसे पहला है the candidate must be a permanent residence of Assam, यानी जो लोग यहाँ पर असम के हैं वो लोग ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको दूसरे पॉइंट में बताया है the candidate must produce PRC issue in Assam for educational purpose, employment exchange registration certificate, voter ID card of the candidate और में करके दिया है his her parent will be treated as proof of residency along with the application form.
यानी यहाँ पर आपको बताया गया है अगर आपके पास पीआरसी सर्टिफिकेट है या फिर आपके पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, वोटर आईडी कार्ड है या फिर आपके मम्मी पापा के पास इसमें से कोई भी सर्टिफिकेट है तो आप इन पोस्टों के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपसे तीन साल का Diploma मांगा गया है इन सिविल इंजीनियरिंग में। रेगुलर कोर्स आपका होना चाहिए। अगर आपने डिस्टेंट मोड में Diploma किया हुआ है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी 18 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 38 होनी चाहिए। एज का कट ऑफ आपका यहाँ पर एक एक दो हज़ार बाईस के हिसाब से रहेगा और इसी के साथ यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं आपके इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में। तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 6 दिसंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 5 जनवरी रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो यहाँ पर आपकी अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से आपकी अलग अलग एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है। जैसे जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ सत्तानवे रुपये, S C S T O B C M O B C के लिए एक सौ सत्तानवे रुपये, बी पी एल के लिए सैंतालीस और P W B D candidate के लिए यहाँ पर सैंतालीस रुपये रहने वाले हैं। और एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर आप लोग ऑनलाइन पे कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इनकी ऑफिशियल साइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर सबसे पहले आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है। वहाँ पर आपको एक अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना है, फिर आपको उसे दोबारा फिलअप करना है और आप अपना फॉर्म ईजिली अप्लाई कर पाएंगे। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है असिस्टेंट इंजीनियर के लिए वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट में। टोटल यहाँ पर आपकी तिरसठ पोस्टों के लिए वैकेंसी है और यहाँ पर आपकी वैकेंसीज को कैटेगरी वाइज बांटा गया है, देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो यहाँ पर आपको पे बैंड फोर के अनुसार ग्रेड पे आपका यहाँ पर बारह हज़ार सात सौ रुपये रहेगा और इसके साथ यहाँ पर आपको अदर अलाउंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सेम चीज़ें रखी गई हैं कि अगर आपके पास पीआरसी सर्टिफिकेट या फिर एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, वोटर आईडी कार्ड है, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपसे बी बी टेक मांगा गया है इन सिविल इंजीनियरिंग में और बी बी टेक आपका किसी भी ए आई सी टी या फिर you ji C board से होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो बी बी टेक के लिए यहाँ पर मिनिमम एज आपकी 21 ईयर रखी गई है और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 38 रहने वाली है। एज का कट ऑफ आपका यहाँ पर एक एक दो हज़ार बाईस के हिसाब से रहेगा और एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। बात कर लेते हैं आपके इंपॉर्टेंट डेटों की। तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 4 दिसंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 4 जनवरी रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो यहाँ पर जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ सत्तानवे रुपये, S C S T O B C के लिए एक सौ सत्तानवे, बी पी एल के लिए सैंतालीस और P W B D candidate के लिए यहाँ पर सैंतालीस रुपये एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इनकी ऑफिशियल साइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सेम प्रोसेस है, आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है और इसके बाद में आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन में। ये आपका आता है हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स में। यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए टोटल चार पोस्टों के लिए वैकेंसी है। बात कर लेते हैं आपके ग्रेड पे के बारे में। तो यहाँ पर पे बैंड फोर के अनुसार ग्रेड पे आपका बारह हज़ार सात सौ रुपये रहने वाला है। बात कर लेते हैं आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर भी आपका सेम रहने वाला है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपसे बी बी टेक मांगा गया है। इन सिविल इंजीनियरिंग में आपका रेगुलर कोर्स होना चाहिए, डिस्टेंट मोड वाले यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी 21 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 38 होनी चाहिए। एज का कट ऑफ आपका सेम रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं आपके इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में। तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 6 दिसंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 5 जनवरी रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस भी यहाँ पर आपकी सेम है, general, E W S, S C S T, B P L और पी डब्ल्यू डी के लिए। अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इनकी ऑफिशियल साइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सबसे पहले वहाँ पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है और इसके बाद में आप अपना फॉर्म ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी इस पीडीएफ का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप टेलीग्राम चैनल से ज़रूर ज्वाइन होकर रहिए। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें।